अस्सलाम वालेकुम। तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को चार चैप्टर का नहीं बल्कि नौ चैप्टर यानी कि सत्रह से लेकर पच्चीस चैप्टर के ऑब्जेक्टिव का निचोड़ निकाली हूँ, जो कि सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट Objective Question को मैं आज के इस वीडियो में कराने जा रही हूँ। तो आप लोगों को क्या करना है, हर एक एक क्वेश्चन को ध्यान से देखते चलना है, समझते चलना है और याद करते चलना है। तो चलिए बिना देर किए वीडियो की शुरुआत करते हैं, लेकिन उससे पहले लाइक शुरू वगैरह कर दीजिएगा। आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आप तक सबसे पहले पहुँचे। ठीक है, तो अब चलिए बिना देर के वीडियो की शुरुआत करते हैं। सारे क्वेश्चन को माइंड में फिट कर लेना है, ठीक है। चलिए तो ध्यान दीजिए यहाँ पर देखिए, सबसे पहला सवाल है कि जगन्नाथ आज़ाद की पैदाइश कब हुई? तो जगन्नाथ आज़ाद की पैदाइश हुई थी उन्नीस सौ अट्ठारह ईस्वी को। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा आप लोगों का राइट आंसर। दूसरा सवाल देखिए, जगन्नाथ आज़ाद की पैदाइश पाकिस्तान के किस ज़िले में हुई? तो पाकिस्तान के ज़िला मियांवाली में जगन्नाथ आज़ाद की पैदाइश हुई थी, उनका जन्म हुआ था। Option number C right answer हो गया आप लोगों का। देखिए क्वेश्चन ये भी पूछ सकता है या तो ये पूछ सकता है, इसलिए मैं दोनों तरह के क्वेश्चन को उठा ली। ठीक है, आगे बढ़िए। तीसरा सवाल देखिए, इंडिया गेट कहाँ वाक़ है? तो इंडिया गेट कहाँ है जी, कहाँ बनाया गया है? तो वो दिल्ली में। ये तो आप लोगों को अपने से ही मालूम होगा, पहले से ही आप लोग जानते होंगे। ठीक है, तो ये तो क्वेश्चन पूछा जा चुका है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वीवीआई है। इंडिया गेट कहाँ वाक़ है? तो दिल्ली में। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा आप लोगों का राइट आंसर, याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़िए अगले सवाल की तरफ। चार नंबर सवाल है कि नज़्म इंडिया गेट के शायर कौन है? तो इंडिया गेट के, इंडिया गेट जो आप लोगों के बुक में है नज़्म कविता, उसके लिखने वाले कौन है, शायर कौन है? तो वो है आप लोगों का जगन्नाथ आज़ाद। ऑप्शन नंबर जो सी है वो राइट आंसर हो गया। इंडिया गेट नाम का ये जो नज़्म है जगन्नाथ आज़ाद ने ही लिखा है। ठीक, आगे बढ़िए। सवाल नंबर पाँच है कि जगन्नाथ आज़ाद के वालिद का नाम क्या था? तो ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। जगन्नाथ आज़ाद के वालिद यानी कि उनके पिता का नाम था तलूक चंद महरूम। ठीक है, ये पूछा जा चुका है। वैसे तो मैं जितना भी क्वेश्चन करा रही हूँ सारा का सारा इंपॉर्टेंट है, तो सारा को मतलब आप लोगों को एक एक कर कर माइंड में याद कर लेना है। ठीक है, चलिए आगे देखिए अगला सवाल है, सवाल नंबर छः कि इंडिया गेट की तामीर किस हुक्मरान ने की, यानी कि इंडिया गेट को किसने बनवाया जी? तो इंडिया गेट को बनवाया अंग्रेज़ों ने। ठीक है, भले ही हम लोग इंडिया गेट को देखकर गर्व करते हैं कि इतना मतलब सुनहरा जो है आ, इंडिया गेट हमारे इंडिया में है, लेकिन अफसोस इस बात से देखकर होता है कि इंडिया गेट को अंग्रेज़ों ने बनवाया जब हमारा हिंदुस्तान गुलाम था। ठीक है, तो ये भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है, ये भी आप लोग माइंड में अभी के अभी फिट कर लीजिए। जो जो मैं इंपॉर्टेंट बता दे रही हूँ कि ये ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, वो आप लोगों को अभी के अभी माइंड में फिट कर लेना है और फिर बाकी सभी क्वेश्चन को भी आप लोगों को एक एक कर कर याद कर लेना है।
जो इम्पोर्टेंट बता रही हूँ उसको भी और जो मैं इम्पोर्टेंट नहीं बता रही हूँ उसको भी, क्योंकि सारा का सारा क्वेश्चन इम्पोर्टेंट है, तो सभी को आप लोगों को याद कर लेना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़िए। अगला सवाल है सवाल नंबर सेवन कि निसाब में शामिल नज़्म हम नौजवां हैं के शायर कौन हैं? आप लोगों के बुक में जो हम नौजवां हैं नाम का नज़्म है यानी कि कविता है, उस कविता के लिखा लेखक कौन है, शायर कौन है? तो बताइए कौन है। आप लोग अपने से भी कोशिश कीजिए आंसर बताने की। तो वो है Parvez Shahidi, option number A हो जाएगा आप लोगों का राइट आंसर। आगे बढ़िए, परवेज़ शाहदी के पैदा परवेज़ शाहदी की पैदाइश कब हुई, उनका जन्म कब हुआ परवेज़ शाहदी की? तो उनका जन्म हुआ था उन्नीस सौ दस ईस्वी को, option number B right answer. सवाल नंबर नाइन है कि परवेज़ शाहदी पटना सिटी के किस मोहल्ले में पैदा हुए? तो परवेज़ शाहदी जो है वो पटना सिटी के मोहल्ला लोधी कटरा में पैदा हुए थे, ठीक है। आगे बढ़िए फटाफट। हम्म, अगला सवाल है कि परवेज़ शाहदी के वालिद का नाम क्या था? तो परवेज़ शाहदी के वालिद यानी कि उनके पिता का नाम था सैयद अहमद हुसैन, और ये भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है, ठीक है। आगे बढ़िए, सवाल नंबर इलेवन है कि परवेज़ शाहदी का असल नाम क्या था? तो परवेज़ शाहदी का असल नाम था सैयद इकराम हुसैन। ये भी क्वेश्चन वीवीआई है, इसको भी पूछा जा चुका है, ठीक है। आगे बढ़िए, सवाल नंबर ट्वेल्व है कि तसलीस हयात की इशाअत कब हुई? ठीक है, यानी कि तसलीस हयात नाम के क्रिएशन को कब प्रकाशित किया गया? तो वो प्रकाशित किया गया था आज़ादी के बाद, ठीक है। आगे बढ़िए, सवाल नंबर थर्टीन है कि निदा फाजली की पैदाइश कब हुई? तो निदा फाजली की पैदाइश हुई थी, एक मिनट, हाँ, निदा फाजली की पैदाइश हुई थी आप लोगों का उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी में, option number C right answer हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़िए। हम्म, और देखिए अगला सवाल है सवाल नंबर फोर्टीन कि निदा फाजली की पैदाइश कहाँ हुई? ठीक है, तो ये हुई थी ग्वालियर में। तो इन दोनों में से कोई भी पूछ सकता है, आप लोग याद रखेंगे। एक मिनट रुकिए तो ज़रा, हाँ, इसमें या तो ये पूछ सकता है कि निदा फाजली की पैदाइश कब हुई, तो उसका राइट आंसर राइट आंसर क्या हो जाएगा उन्नीस सौ छियासठ, ये पूछा जा चुका है, ठीक है। या फिर ये भी पूछ सकता है कि निदा फाजली की पैदाइश कहाँ हुई, तो वो ग्वालियर में हुई थी। तो ये दोनों क्वेश्चन को आप लोगों को अभी के अभी माइंड में फिट कर लेना है, दोनों में से कोई एक पूछ सकता है। चलिए आगे बढ़िए। अगला सवाल है सवाल नंबर फिफ्टीन कि निदा फाजली ने अपनी नज़मों में समाज के किस किस तबके के मसाइल को उभारा है? तो वो कमज़ोर तबके के मसाइल को निदा फाजली ने अपनी नज़मों में, अपने कविता में दिखाए हैं, उभारे हैं, ठीक है। आगे बढ़िए, सवाल नंबर सिक्सटीन है कि शामिल निसाब नज़म बिजली के खम्बा के शायर कौन है? तो शामिल निसाब आप लोग के बुक में जो नज़म यानी कि कविता दिया गया है बिजली का खम्बा, उसके राइटर कौन है?
तो उसके जो राइटर हैं वो है Nida Fazli. Option number A right answer हो जाएगा। अब ये भी सवाल ज़रूर नहीं है कि इस तरह से पूछेगा कि शामिल निसाब नज़्म बिजली के खम्बा के शायर कौन है, इस तरह से भी सवाल पूछ सकता है कि निदा फाजली की कौन सी नज़्म आपके निसाब में शामिल है, ठीक है, यानी कि निदा फाजली की कौन सी लिखी हुई कविता आप लोगों के बुक में है, तो ऑप्शन में दे देगा बिजली का खम्बा, ठीक है, तो आप लोग उसको लगा दीजिएगा। तो ज़रूरी नहीं है कि सवाल इस तरह से पूछेगा कि शामिल निसाब नज़्म बिजली के खम्बा के शायर कौन है, ठीक है। सा-, सवाल इस तरह से भी पूछ सकता है कि निदा फाजली जो है, निदा फाजली की कौन सी नज़्म आपके निसाब में शामिल है, निदा, निदा फाजली की कौन सी कविता आप लोगों के बुक में है, तो वो हो जाएगा बिजली का खम्बा। अगर इस तरह से सवाल पूछेगा तो हो जाएगा निदा फाजली। तो दोनों तरह से याद रखिए। एक मिनट, यहाँ पर एक और चीज़ मैं आप लोगों को बता दूँ। देखिए यहाँ पर भी देखिए पूछा गया है कि निसाब में शामिल नज़्म हम नौजवां हैं के शायर कौन है, ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो रहा था आप लोगों का, परवेज़ शाहदी, है ना। तो सवाल इस तरह से भी पूछ सकता है कि परवेज़ शाहदी की कौन सी नज़्म आप लोगों के निसाब में है, निसाब में शामिल है, ठीक है, तो उसमें ऑप्शन में दिया रहेगा हम नौजवां हैं, ठीक है, तो वो हो जाएगा राइट आंसर। दो तरह से सवाल घुमाकर पूछ सकता है, या तो इस तरह से पूछ सकता है कि निसाब में शामिल नज़्म हम नौजवान हैं के शायर कौन है, तो उसका राइट आंसर हो जाएगा परवेज़ शाहदी। लेकिन सवाल इस तरह से भी पूछ सकता है कि परवेज़ शाहदी की कौन सी नज़्म आपके निसाब में शामिल है, तो उसका राइट आंसर हो जाएगा नज़्म बहुत आसान थी पहले, ठीक है। तो ये दोनों तरीका आप लोगों को याद रखना है, सवाल घुमाकर पूछ सकता है, और इसीलिए मैं आप लोगों को इम्पोर्टेंट समझते हुए आप लोगों को बता रही हूँ, ठीक है। इसको हमेशा हमेशा के लिए माइंड में फिट कर लीजिएगा। आगे बढ़िए, कहाँ तक थे हम लोग, एक मिनट, हाँ, बिजली के खम्बा के शायर कौन है, यहाँ तक थे ना, वो थे निदा फाजली, ठीक है। आगे बढ़िए, सवाल नंबर सेवनटीन, हाँ सवाल नंबर सेवनटीन है कि बिजली का खम्बा के अलावा निदा फाजली की कौन सी नज़्म हमारे निसाब में शामिल है। तो बिजली के खम्बा के अलावा, यानी कि बिजली के खम्बा नाम की कविता के कविता के अलावा निदा फाजली की कौन सी कविता आप लोगों के बुक में है, तो वो है नज़्म बहुत आसान थी पहले, ठीक है। बिजली का खम्बा और नज़्म बहुत आसान थी पहले, ये दोनों कविता को निदा फाजली ने ही लिखा है, जो कि आप लोगों के बुक में पढ़ना है। आगे बढ़िए, सवाल नंबर एटीन है कि निदा फाजली का इंतकाल कब हुआ, यानी कि उनकी मौत कब हुई। देखिए ऑप्शन में दिया है दो हज़ार सात, दो हज़ार आठ, दो हज़ार नौ और कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर पता है क्या होगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, कोई नहीं, ठीक है। कभी कभी क्वेश्चन घुमा देता है, आप लोगों को लगेगा कि इसी में से कोई होगा, आप लोगों को मालूम नहीं होगा, आप कोई भी आप अंदाज़ी मार देंगे कि दो हज़ार सात होगा या फिर दो हज़ार आठ होगा, लेकिन अफसोस की बात ये होती है कि उसमें से कोई नहीं रहता है। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा आप लोगों का राइट आंसर। तो और ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है, इसीलिए मैं इसको भी आप लोगों को मतलब इम्पोर्टेंट समझते हुए बता दी और इसको भी इस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में डाल दी। चलिए आगे बढ़िए, सवाल नंबर नाइनटीन है कि सैयद मोहम्मद जाफ़री की सन पैदाइश क्या है, ठीक है, यानी कि सैयद मोहम्मद जाफ़री जो है किस साल पैदा हुए हैं, तो वो हुए हैं उन्नीस सौ पाँच ईस्वी को, ठीक है, उन्नीस सौ पाँच ईस्वी में सैयद मोहम्मद जाफ़री की पैदाइश हुई है, उनका जन्म हुआ है।
आगे देखिए सवाल नंबर ट्वेंटी यानी कि बीस है कि मोहम्मद जाफ़री कहाँ पैदा हुए, यानी कि सैयद मोहम्मद जाफ़री जो है उनकी पैदाइश कहाँ पर हुई? तो वो हुई थी लाहौर में, ठीक है, लाहौर में सैयद मोहम्मद जाफ़री पैदा हुए थे। अब आगे बढ़िए, सवाल नंबर ट्वेंटी वन है कि सैयद मोहम्मद जाफ़री के वालिद का नाम क्या था? तो उनके वालिद का यानी कि उनके पिताजी का नाम था सैयद मोहम्मद अली जाफ़री, और ये भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है, ठीक है। सैयद मोहम्मद जाफ़री के वालिद यानी कि पिता का नाम क्या है? सैयद मोहम्मद अली जाफ़री, बस सिर्फ अली लग गया है, तो ये तो याद करना आप लोगों के लिए बहुत आसान है, ठीक है। चलिए आगे बढ़िए फटाफट। सवाल नंबर ट्वेंटी टू है कि सैयद मोहम्मद जाफ़री के मजमुए का नाम क्या है, यानी कि सैयद मोहम्मद जाफ़री की किताब का नाम क्या है? तो वो है शोख़ी तहरीर, ये आप लोगों को याद रखना है। आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री कि दर्ज ज़ैल शुअरा में मज़ाह के शायर कौन है? ठीक है, तो वो है दिलावर फ़गार, ठीक है, ये हो गया आप लोगों का right answer. Question number twenty four कि गालिब का पूरा नाम क्या था? ये तो बहुत ही आसान है और इसको बार बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, ठीक है, ये मेरा अनुभव कहता है कि आप लोग को एग्जाम में पूछेगा, ठीक है। तो गालिब का पूरा नाम क्या है ये आप लोग खुद भी जानते होंगे क्योंकि कितना बार मैं आप लोग को बताई हूँ। तो गालिब का पूरा नाम है Asadullah Khan Ghalib, option number B हो जाएगा आप लोगों का राइट आंसर। चलिए फटाफट आगे बढ़िए। अगला सवाल देखिए, सवाल नंबर ट्वेंटी फाइव, गालिब शायरी में पहले पहल क्या तखल्लुस रखते थे? यानी कि मिर्ज़ा गालिब जो है वो अपनी शायरी में शुरू में क्या तखल्लुस रखते थे, अपनी शेर व शायरी में कौन सा नाम यूज़ करते थे? तो वो था असद, ठीक है। पहले पहल गालिब जो है अपने शायरी में असद नाम का तखल्लुस यूज़ करते थे, लेकिन बाद में चेंज कर कर वो गालिब लगाना स्टार्ट कर दिए। तो यहाँ पर आप लोग गलती से गालिब नहीं मार दीजिएगा। यहाँ पर क्वेश्चन क्या पूछ रहा है कि पहले पहल यानी कि शुरुआत में वो क्या तखल्लुस रखते थे, तो वो रखते थे असद। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए असद। चलिए आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है, गालिब किस सन में पैदा हुए? तो गालिब जो पैदा हुए थे वो पैदा हुए थे सत्रह सौ संतानवे ईस्वी में। ये हो गया आप लोगों का आंसर। अगला सवाल देखिए, सवाल नंबर ट्वेंटी सेवन कि गालिब के आबा अजदाद कहाँ से हिंदुस्तान आए थे? यानी कि गालिब के जो बाप दादा है वो कहाँ से हिंदुस्तान आए थे? तो वो आए थे, कहाँ से आए थे? ईरान से, ऑप्शन नंबर सी। देखिए यहाँ पर इराक भी है, तो कई कई को, कोई कोई ऐसे स्टूडेंट होते हैं जो मतलब कंफ्यूज हो जाते हैं कि इराक होगा कि ईरान होगा। तो यहाँ पर आप लोगों को ध्यान में रखना है कि ईरान होगा। हिंदुस्तान के लास्ट में नून आ रहा है, देख रहे हैं नून, नून आ रहा है ना, उसी तरह ईरान के लास्ट में भी क्या आ रहा है, लास्ट में नून आ रहा है। तो इससे आप लोग पहचान कर सकते हैं। अगर क्वेश्चन पूछेगा कि गालिब के आबा अजदाद यानी कि उनके बाप दादा जो है वो कहाँ से हिंदुस्तान आए थे, तो देखिए लास्ट में नून आ रहा है, तो कहाँ से आए थे, तो ईरान में, ठीक है, ईरान से। तो ये नून लास्ट में भी आ रहा है, तो दोनों में नून, ये ट्रिक है आप लोगों को मतलब एक तरह से याद करने का।
तो ईरान से गालिब के बाप दादा हिंदुस्तान आए थे, इराक़ नहीं होगा, ये गलत हो जाएगा। चलिए आगे बढ़िए, अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट कि गालिब की परवरिश किसके ज़ेर साया हुई? ठीक है, गालिब जो अभी पाँच साल के थे तो उनके पिता जो है वो इंतकाल कर गए और उसके बाद गालिब की जो परवरिश हुई उनके चचा जो है नसरुल्लाह बेग की सरपरस्ती में हुई। Option number D right answer हो जाएगा। अब देखिए कई स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाते हैं, यहाँ पर देखिए लिखा है चाचा नसरुल्लाह और यहाँ पर लिखा है चचा नसरुल्लाह बेग, तो वो इस ऑप्शन को नहीं देखते हैं, डायरेक्ट इसी पर लगा देते हैं, पहले पहले यही दिखता है। तो अरे लास्ट में बेग लगा होना ज़रूरी है, ठीक है। अगर सिर्फ ये नहीं दिया रहता, ये ऑप्शन नहीं दिया रहता, ये काट दिया रहता, यहाँ पर कोई और नाम लिख दिया रहता, मान लीजिए अब्दुल गफूर लिख दिया रहता, ठीक है, अब्दुल गफूर लिख दिया रहता, तब ये हो जाता राइट आंसर आप लोगों का। लेकिन यहाँ पर देखिए लास्ट में बेग भी लगा दिया है, चचा नसरुल्लाह बेग, ठीक है, तो ये आप लोगों का राइट आंसर नहीं हो जाएगा, ये होगा आप लोगों का राइट आंसर चचा नसरुल्लाह बेग। यहाँ पर सिर्फ चचा नसरुल्लाह है और यहाँ पर नसरुल्लाह बेग है, तो ऑप्शन नंबर डी आप लोगों का राइट आंसर होगा। गालिब की परवरिश जो है उनके चचा जिनका नाम था नसरुल्लाह बेग, उनकी सरपरस्ती में हुई थी गालिब के वालिद के इंतकाल के बाद, ठीक है। चलिए फटाफट आगे बढ़िए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन है कि गालिब का इंतकाल किस सन में हुआ, यानी कि गालिब जो है किस साल उनकी मौत हो गई, उस, वो इस किस साल दुनिया से, इस दुनिया से रुखसत हो गए, ठीक है। तो वो था आप लोगों का अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में, ठीक है। गालिब जो है अठारह सौ उनहत्तर को इस दुनिया से रुखसत हो गए, उनका इंतकाल हो गया। आगे बढ़िए क्वेश्चन नंबर थर्टी यानी कि तीस है कि परवेज़ शाहदी के अहलिया का नाम बताइए, यानी कि परवेज़ शाहदी के मतलब क्या बताना है, उनकी वाइफ का नाम, बीवी का नाम बताना है, तो वो है फजीलतुन निसा बेगम, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा आप लोगों का राइट आंसर। फटाफट आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर थर्टी वन देखिए। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है कि मिर्ज़ा शौक़ का असल नाम क्या है, क्या था मिर्ज़ा शौक़ का असल नाम, यानी कि उनका रियल नेम क्या था, तो वो था तसद्दुक हुसैन ख़ान, ठीक है। तसद्दुक इस तरह लिखाएगा, देखिए वहाँ पर जो है ना गलती से मतलब गलत हो गया है, यहाँ पर इस तरह तसद्दुक लिखाएगा, ठीक है, तसद्दुक हुसैन, ठीक है, तसद्दुक हुसैन ख़ान मिर्ज़ा शौक़ का असल नाम है, तो इसका ऑप्शन नंबर बी हो गया राइट आंसर। चलिए आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर थर्टी टू है कि मिर्ज़ा शौक़ की सन पैदाइश क्या है, तो मिर्ज़ा शौक़ की सन पैदाइश यानी कि उनको मतलब किस साल पैदा हुए, मिर्ज़ा शौक़ जो है वो किस साल पैदा हुए, तो वो सत्रह सौ तिरासी ईस्वी, मिर्ज़ा शौक़ की सन पैदाइश है सत्रह सौ तिरासी ईस्वी। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा आप लोगों का राइट आंसर। आगे बढ़िए, सवाल नंबर थर्टी थ्री कि मिर्ज़ा शौक़ का ख़ानदानी पेशा क्या था, तो मिर्ज़ा शौक़ का ख़ानदानी जो पेशा था वो था तबाबत का। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा राइट आंसर। वो मतलब मेडिसिन वगैरह, दवाई वगैरह के मतलब मिर्ज़ा शौक़ का जो ख़ानदान था ना वो तबाबत का था, जिसमें वो तबाबत मतलब समझते हैं ना, मेडिसिन का काम किया करते थे। पहले के ज़माने में क्या बोला जाता था, वो कि हकीम, हाँ हकीम का काम किया करते थे, ठीक है। दवाई वगैरह लोगों को मतलब बेचा करते थे, डॉक्टर की तरह, मतलब डॉक्टर की तरह एक तरह से काम किया करते थे मिर्ज़ा शौक़ का ख़ानदान, ठीक है। और इसीलिए उनका ख़ानदानी पेशा था तबाबत का। आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर है कि मिर्ज़ा शौक़ के मसनवी का नाम बताइए। तो मिर्ज़ा शौक़ के मसनवी का नाम है फ़रेब इश्क, ठीक है। अगर आगे बढ़िए, देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव है कि नसीब, नसीम की पैदाइश कब हुई? तो नसीम की, नसीम, सॉरी, नसीम, नसीम की पैदाइश हुई है 1811 ईस्वी को। आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है कि नसीम का पूरा नाम क्या था? तो नसीम का पूरा नाम था दया शंकर नसीम, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा आप लोगों का राइट आंसर। देखिए यहाँ पर विद्या शंकर भी लिखा है, गलती से आप लोग ये मत लगा दीजिएगा, दया शंकर नसीम, ध्यान से देखकर लगाना है ऑप्शन को। Option number C right answer हो गया। आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन है कि नसीम कहाँ पैदा हुए? तो नसीम पैदा हुए थे लखनऊ में, ये इम्पॉर्टेंट है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट है कि नसीम की मसनवी का नाम बताइए। तो नसीम की मसनवी का नाम है गुलजार नसीम, ठीक है। और गुलजार नसीम की वजह से जो नसीम है वो फेमस हुए थे, मशहूर हुए थे। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन देखिए कि शायरी में नसीम किसके शागिर्द थे? तो शायरी में जो है नसीम वो शागिर्द थे, यानी कि स्टूडेंट थे आतिश के। आतिश के जो है ना नसीम शागिर्द थे, स्टूडेंट थे। आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर फोर्टी यानी कि चालीस है कि नसीम के वालिद का नाम क्या था? तो नसीम के वालिद का नाम था, यानी कि उनके पिताजी का नाम था पंडित गंगा प्रसाद कोल। याद रखेंगे, ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है और इसीलिए इसको भी मैं इंपॉर्टेंट लगा दे रही हूँ, वीवीआई। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन है कि मिर्ज़ा शौक़ का इंतकाल कब हुआ? तो मिर्ज़ा शौक़ का इंतकाल हुआ था अट्ठारह सौ इकहत्तर ईस्वी को। ऑप्शन नंबर सी जो है वो राइट आंसर हो गया। अठारह सौ इकहत्तर ईस्वी को मिर्ज़ा शौक़ जो है इस दुनिया से रुखसत हो गए। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू देखिए कि नसीम का इंतकाल कब हुआ? तो नसीम का इंतकाल हुआ था उन्नीस सौ पैंतालीस ईस्वी को, ठीक है। उन्नीस सौ पैंतालीस ईस्वी को नसीम इस दुनिया से रुखसत हो गए। तो ये हो गया आप लोगों का आंसर।
तो ये था आप लोगों का सातों चैप्टर का मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, जिसको आप लोग एक एक कर कर देख लिए और समझ भी गए। कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं और लाइक शेयर वगैरह तो आप लोग कर ही दिए होंगे। तो चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।